अभी नया notification आया 23rd law commission बनाई जा रही है तो law commission का क्या role होते हैं, members कौन होते हैं, क्या changes अभी लाए गए हैं, recommendations का क्या use होता है उसके बारे में आया explain section में Indian Express के थोड़ा देख लेते हैं, तो अभी इसका notification आया 23rd law commission रहेगी जिसका 3 साल का term रहेगा पहले जो commissions रही हैं, उनको former justice नहीं ही इसको lead किया है और law commission एक non statutory commission होती है, यानि की non statutory का मतलब कि उसको किसी law के द्वारा नहीं बनाया जाता है और इसको union ministry of law and justice बनाती है through a gazette notification और ये काई के लिए होती है, जो government की functioning होती है, उसको review करने के लिए कि कौन से laws अब पुराने हो गए हैं, किनको repeal कर देना चाहिए, नया क्या law होना चाहिए, इन सब के उपर recommendations देते हैं usually इसको judge, chair जो करते थे, वो retired judge करते थे, supreme court या high court के और इसके members legal scholars होते थे, लेकिन अब इस बार जो notification आया, इसमें खास बात ये है कि serving judge भी appoint किये जा सकते हैं, ठीक है, अब पिछली जो law commissions आई है, 22 law commission, independence के बात से भी तक याद रखना 22 आ चुकी हैं, जनोंने 289 report summit करी हैं, लेकिन अब इनकी क्या recommendations कोई obligatory होती हैं, government के उपर तो नहीं होती हैं, वो चाहें तो accept करें, चाहें तो accept ना करें, और लेकिन कुछ recommendations ऐसी आई हैं, जिनकी वज़ा से काफी important laws आए हैं, जैसे CRPC 1973 आया था, फिर RTE Act जो आया है, Children's Education के उपर वो भी law commission के recommendations से ही आया है, इस ब कहा गया है कि पैनल में एक full-time chairperson रहेगा, चार full-time member रहेंगे और member secretary रहेगा, यह इनके full-time रहेंगे, और इसके लवा part-time members पांच से जाधा नहीं होने चाहें, और साथ में legal affairs और legislative department के secretary, ex-officio रहेंगे, खास बात आपको यह याद रखनी है कि chairperson चार members और उनहीं चार members मे वो serving Supreme Court या High Court के judges भी हो सकते हैं, या फिर other category of persons, तो इस बार इनों ने यह लिखा है, other category of persons, जो की कोई भी expert हो सकता है, जिसको government choose करें, अगर मानलो कोई serving judge को अगर आप अपोइंट कर देते हैं, तो क्या उसको दोनों की salary मिलेगी, नहीं ऐसा नहीं है, उसको अपनी usual judge की salary है मिलेगी, और साथ में अगर उनको appoint कर लिया जाता है, तो उनका term केवल उनके retirement तक कर रहेगा, या फिर जब panel expiry होगा, जो भी पहले होगा, उतना तब तक का ही उनका term रहेगा, अगर मानलो की कोई और category का, जो यहाँ पे अभी mentioned था, कि other category of person, जो की expert हो सकता है, ऐसा कोई इ secretary रहेगा, वो एक Indian legal service का officer होना चाहिए, और जिसकी rank secretary वाली होगी, अब देखिए कि normally terms reference के क्या दिये जाते हैं, तो अभी कुछ टाइम से यही दिये जा रहे है, कि जो obsolete laws हैं, जिनकी जरूरत नहीं हो, उनको हटाओ, एक standard operating procedure बनाओ, ताकि एना, जो existing laws है, उनका periodic review हो, उनक अभी 3-2 commissions के time से दी जा रही है, कि आप DPSP के according laws को examine करो, और इसलिए जो अभी last month बात भी की गई है, फिर से Independence Day के time पे Secular Civil Code की, तो वो DPSP को ही reflect करता है, बता सकते हैं कौन सा DPSP है, जो कि कहता है, कि citizens के लिए एक uniform civil code होना चाहिए, और इसके अलावा एक और term दिया गया है जो इस भार के लिए mandatory है, वो ये है कि ऐसे laws को examine करो, जो कि poors को affect करते हैं, और साथ में socio-economic जो legislation है, उसका भी audit करो, and judicial administration को review करो, अच्छा, ये तो हो गई बात कि आने वाले के लिए क्या दिया है, पिछले वालों उनने क्या किया था, तो 22nd panel जो था, उसने 11 reports रखी थी, उ उनने section 124A को retain करने को कहा था, प्लीज रिमेंबर IPC का जो section 124A sedition को लेकर है, इसको 22nd law commission ने retain करने के लिए कहा था, okay, प्लीज इसमें confuse मतो ना, हलांकि बहुत ज़ादा इसका criticism होता है, लेकिन इनका कहना ये था कि internal security को जो हमारे threats है, खासकर Maoist से, या फिर नॉट इस्ट से का था कि नहीं, ये law रहना चाहिए, लेकिन इनोंने साथ में कुछ इसमें amendment भी suggest किये थे, कि इस provision में कैसे और clarity आनी चाहिए, okay, तो ये था law commission के बारे में कैसा लगा, please बताईएगा, thank you.